अस्सलाम अलेकुम वियर्स कैसे है आप सब तो आज हम बनाने वाले है साबुदाना वड़ा और साबुदाने की टिकिया तो चलिए अब हम आपको इसकी रेसिपी बताते है तो यहाँ पे हमने एक कप साबुदाना लिये है और उसमें हम थोड़ा सा पानी डाल के उसे सोक कर हमें इतना ही पानी डालना है जिसमें वो सिर्फ भीग जाए हमें जादा पानी नहीं डालना है क्योंकि अगर हम जादा पानी डालेंगे तो वो नरम हो सकते है और जिसकी वज़ा से हमारे साबुदाने की टिकिया जो है वो क्रिस्पी नहीं बनेंगी अब हमने यहाँ पे लेकिन आपको यह बात का ध्यान रखना है कि आप उसे ज्यादा सॉफ्ट बॉइल ना करें थोड़े कड़क ही रहने चाहिए जब आप इसे बॉइल करेंगे तो हम इसमें सारी ड्राय चीजे दालेंगे जैसे कि यहां पे हमने चॉप्ट गालिक लिए है और यहां पे हमने च अच्छे से ग्राइंड कर लिये थे और यहां पे हमें सुका ही लेना है और यहां पे हम दालेंगे वां टिबल स्पून सॉल्ट आपको सारी चीजे ड्राय ही रखनी है क्योंकि अगर एक बी चीज इसमें से गीली होगी तो हमारे साबुदानी की टिक्या है वो सॉफ्ट ब नहीं बनेगी जो अच्छी नहीं लगती है तो चलिए अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे यहां पे हमारे मसाला जो है वो बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है तो अब हम इसकी टिक्या बना लेंगे तो यहां पे हमें बॉल साइज जितना लेना है और फिर उससे हम इसके टिक्या बना लेंगे इसके बना लेंगे तो यह देखे यहाँ पे हमारी टिक्या रेडी है तो चलिए अब हम एक पैन ले लेंगे और उसमें हम ऑईल हीट कर लेंगे जब हमारा ऑईल अच्छे से हीट हो जाएंगा तब हम इसमें हमारी जो सारी टिक्या है वो दाल देंगे आपको इसे मीडियम फ्लेम पे ही फ्राय करना है अगर आप हाई फ्लेम रखेंगे तो आपके भजिया उपर से ब्राउन हो जाएंगे बट वो फिर अंदर से कच्चे लगेंगे, जो साबुदाना है हमारा वो बहुत ही कच्चा लगेंगा, इसलिए आपको फ्लेम का बहुत ध्यान रखना है, यह देखे यहाँ पे हमारे अच्छे से क्रिस्पी रेडी हो चुके है साबुदानी की टिकिया और साबुदाना वड या फिर आप खोप्रे की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, अगर आपको चटनी की रेसिपी चाहिए हो तो प्लीज कमेंट करें हम आपको उसकी बी रेसिपी देंगे, यह बहुत यह नात्य बने थे, बहुत वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज सपोर्ट करें शेयर करें, ल